तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको एक छोटा सा अपडेट देना है। एक्चुअली एक बहुत ही छोटी मुलाकात हुई है इसराइल के Prime Minister Neftali Bennett और भारत के Prime Minister Narendra Modi के बीच में। Scotland में ये दोनों नेता मिलते हुए दिखाई दिए। एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि Climate Change Confrance के दौरान ये दोनों नेता पार्टिसिपेट कर रहे थे, जिसे नाम दिया गया COP26। वहीं पर पार्टिसिपेट करने के लिए ये दोनों नेता Scotland पहुंचे। वहां पर सडनली दोनों की मुलाकात हुई और इस मुलाकात का वीडियो खुद Naftali Bennett ने ट्वीट किया। आप ये वीडियो स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। यह वीडियो खुद Naftali Bennett ने अपने Twitter हैंडल से ट्वीट किया है। इसमें दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि दोनों ही नेताओं के बीच की जो केमिस्ट्री है वो लाजवाब दिखाई दे रही है। यानी आप ये कह सकते हैं कि अगर इनकी जगह बेंजामिन नेतन्याहू होते तब भी उनका मिलने का तरीका या उनके साथ PM Modi का मिलने का तरीका बिल्कुल यही होता। अल्टीमेटली आप ये कह सकते हैं कि इसराइल में कोई भी प्राइम मिनिस्टर आ जाए, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, भारत के साथ जो उनकी केमिस्ट्री है, जो उनकी रिलेशनशिप है, वो एटलीस्ट ऐसे ही रहेंगे, इसमें कोई भी दो मत नहीं है। वैसे यहाँ पर इतनी गर्मजोशी से मिलने का एक और कारण हो सकता है कि जो रिसेंटली मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया था दो दिन पहले कि भारत और इसराइल के बीच में दस सालों के लिए डिफेंस कॉपरेशन हुआ है। ये बहुत ही ऐतिहासिक कॉपरेशन है। यानी इससे पहले ना तो भारत ने किसी देश के साथ इस तरह का कॉपरेट किया है और ना ही इसराइल ने किसी के साथ किया है। तो ऐसी परिस्थिति में दोनों ही देश पहली बार एक दूसरे के साथ इतना बड़ा कॉपरेशन बढ़ाने जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं रिश्तों में और ज़्यादा मधुरता तो आनी ही है। खैर, यहाँ पर दोनों ही देश एक दूसरे के लिए काफ़ी डेडिकेटेड रहते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। बताया जाता है कि फ्यूचर भारत का इसराइल में और इसराइल का फ्यूचर भारत में है, तो ऐसी परिस्थिति में ये मुलाकात काफ़ी अहम हो जाती है। वैसे मुलाकातें PM Modi की इस दौरान कई लोगों से हुई है। वैसे इस कॉन्फ्रेंस में तो नहीं, लेकिन फिर इससे ठीक पहले जो जी ट्वेंटी का कॉन्फ्रेंस हुआ था उसमें आपने देखा कि तमाम वर्ल्ड लीडर्स के साथ Prime Minister Narendra Modi meeting कर रहे हैं और काफ़ी एक फ्रेंडली मीटिंग की। फिर जो बाइडन हो, एमानुअल मैक्रॉन हो या फिर बोरिस जॉनसन हो या फिर इसी के साथ साथ हमारे कट्टर दुश्मन टर्की के राष्ट्रपति एर्दोगान ही क्यों ना हो, सभी के साथ लगभग लगभग PM Modi की मीटिंग हुई और ये मीटिंग काफ़ी अच्छी रही। लेकिन सबसे ज़्यादा इस समय जो अटेंशन खींच रही है वो मुलाकात है Naftali Bennett और Prime Minister Narendra Modi की। ये मुलाकात अपने आप में काफ़ी खास है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों ने ही एक दूसरे के कंधे पर हाथ रखा हुआ है और काफ़ी अच्छे से बात कर रहे हैं। बहुत ही छोटी मुलाकात थी, लेकिन मायने अगेन मैं आपको बता दूं उसके काफ़ी खास थे। इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या मानना है? ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।